लोक जनशक्ति पार्टी ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है और हमारे साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष रामविलास पासवान जी हैं। पासवान जी, आपने जो घोषणा पत्र जारी किया है उसमें कई चीज़ें प्रमुख रूप से, जैसे काम का अधिकार, मॉब लिंचिंग, आप तो सरकार में थे और अभी भी हैं, तो ये आप सरकार में रह के ये काम नहीं करवा
करेंगे ना। देखिए, हमारी सरकार पाँच साल में थी, पाँच साल में इस दिशा में सफाई सुथरा का काम हुआ है, नींव डाला गया है, अब उसके ऊपर में महल बनेगा, है ना। अब पाँच साल में ही जन्म भर के कोर को एक एतबार में थोड़ के साफ किया जाता है।
आप तो अभी बोल रहे थे कि ये भी हो ही गया, ये भी हो गया, कुछ बचा कहाँ है?
नहीं नहीं, तो बात जैसे हम हम लोगों ने जो कहा था आपको कि हम हर घर में क्या कहते हैं कि बिजली देंगे, हर घर में बिजली पहुंच गया, थोड़ा बहुत कहीं बचा होगा तो हो जाएगा। हमने कहा था क्या कहते हैं कि जो है आ, हर घर में क्या कहते हैं कि शौचालय शौचालय की व्यवस्था की जाएगी, वो क्या हो गया हो गया कुछ 99 परसेंट तो हो ही गया है। जो ला, जो गैस सिलेंडर वाला मामला था उसको हमने घोषणा नहीं किया था, लेकिन हर गरीब को जो है कितने छः करोड़ कितने गरीब को जो है सो मिल गया। तो उसी तरीके से मान लेते हैं कि जो है सस्ते दर पर खाना, दो रुपये किलो गेहूँ, तीन रुपये किलो चावल, वो लोगों को मिल ही रहा मिल ही रहा है। हर गरीब को पक्का का मकान हो, एक करोड़ क्या कहते हैं कि छत्तीस लाख लोगों, पचास अंठावन लाख लोगों को हो गया है। तो जो बुनियादी चीज़ हैं वो हो रहा है। उसके अलावा
लेकिन रोज रोजगार को देखा जाए तो रोजगार में आप लोग की सरकार ने जितना करना चाहिए वो नहीं कर
नहीं, रोजगार में देखिए, रोजगार हम लोगों ने जो क्या हुआ है कि रोजगार में एक होता है कि जो लोगों को मालूम पड़ता है, जैसे सरकारी नौकरी है, रेलवे है, फलना है, चिलना है, तो वो दिखलाई पड़ता है। एक होता है कि जो क्या कहते हैं कि जो इनडायरेक्ट है, है ना, वो दिखलाई नहीं पड़ता है। लेकिन आप देखेंगे जैसा कि मैंने कहा कि हर क्या कहते हैं डिपार्टमेंट में जो है, अब जैसे हमारे ही डिपार्टमेंट में चौदह साल से बहाली नहीं हो रही थी एफसीआई में, और हमने क्या कहते हैं पाँच या छः हज़ार लोगों को क्या कहते हैं कि बहाल किया। उसमें हालांकि ठीक है, उसमें कहीं कोई पैरवी नहीं, कुछ नहीं थर्ड पार्टी की तरफ से तो हुआ है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा हुआ है वो जो जो असंगठित कहिए या क्या कहिए वो क्षेत्र है, जो सरकारी क्षेत्र जो है क्या कहते हैं कि जो है, लेकिन जो सरकारी नौकरी नहीं है लेकिन बहाली हुई है,
नहीं, आप मानते हैं मतलब रोजगार मिला है, ये मानते हैं।
मिला है, बिल्कुल मिला है।
दूसरा एक सवाल ये है कि मॉब लिंचिंग को लेकर आपने कहा है कि कानून बनना चाहिए।
नहीं, कानून है, कानून है और कानून को कड़ा करना चाहिए और उसके बाद क्या कहते हैं कि जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करना चाहिए। डीएम है, एसपी है, उनके ऊपर में रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट का भी मामला है, बातचीत करके करना चाहिए। और उसके बाद क्या कहते हैं कि किसी को ये कानून का अधिकार नहीं होना चाहिए कि किसी को जो है सो पकड़ करके मार दे।